आप सभी लोग कुछ समय से देख रहे होंगे, उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक चेहरा उभर के सामने आ रहा है, वो है चंद्रशेखर आजाद रावण। और आप लोगों ने देखा होगा कुछ समय पहले टाइम मैगनी मैगजीन ने सौ उभरते नेताओं या सौ प्रभावशाली लोगों की सूची भी जारी की हुई थी। उसमें भी आप देखेंगे कि चंद्रशेखर आजाद को शामिल किया गया था। और आप देखेंगे कि ये दलित चेहरे, दलित नेतृत्व करने की बात करते हैं, आप समझ रहे हैं। तो देखिए मायावती की राजनीति खतरे में पड़ जाती है। अगर आप देखिए कि अगर दलित चेहरा दूसरा सामने आ जाता है तो मायावती को बड़ा धक्का लगेगा। और आप देखेंगे कि इनकी एक संस्था है भीम आर्मी, इससे काफ़ी युवा जुड़ भी रहे हैं, ठीक है। तो इनकी बायोग्राफी के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, जिससे कम से कम आपके यहाँ कोई अगर नेता उभर रहा है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी तो आपको होनी चाहिए, समझ रहे हैं आप लोग। और कई बार ये विवाद में भी रहते हैं, उस विवाद को भी देख लेंगे। और एक और विवाद है इनका, रावण ये अपने नाम के साथ क्यों जोड़ते हैं, इस पर भी बात करेंगे कि आखिर क्यों जोड़ा जाता है इनके साथ रावण। पहले आप लोग उत्तर प्रदेश को देख लीजिए एक बार, क्योंकि भारत की राजनीति में अगर केंद्र में किसी को सत्ता में आना है तो आप सभी जानते हैं कि उस वो उत्तर प्रदेश में जरूर अपनी पीठ बनाता है, समझ रहे हैं आप। देखिए कई प्रधानमंत्री आपके, अधिकतर प्रधानमंत्री कह सकते हैं आप लोग कि उत्तर प्रदेश से ही हुए हैं। अभी वर्तमान में देख लीजिए आप लोग, 2014 में आपके वाराणसी से प्रधानमंत्री मोदी साहब चुने गए थे। 2019 की लोकसभा में भी प्रधानमंत्री वाराणसी से ही चुने गए हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे ये है हमारा प्यारा भारत, इसमें आप देखेंगे आपको दिखाई देगा ये है उत्तर प्रदेश। इसकी राजधानी की बात करें तो लखनऊ आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ आप देखेंगे कि लोकसभा सीटें 80 हैं, मतलब आप समझ रहे हैं 80 सीटें, यानी कि जिसने उत्तर प्रदेश और बिहार और महाराष्ट्र अपने कब्जे में कर लिया वो केंद्र में सत्ता में पहुंच जाता है लगभग, समझ रहे हैं। और यहाँ हम लोग राज्यसभा सीटों की बात करें तो 31 देखने को मिलेगी, और विधानसभा सीटों की बात करें तो 403 देखने को मिलेगी, और विधान परिषद सीटें 100 देखने को मिलेगी। तो आप समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा सीटें हर क्षेत्र में, फिर चाहे लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, उत्तर प्रदेश में ही देखने को मिलती हैं। यहाँ एक और बात बता देता हूँ आपको, देखिए जो लोकसभा के चुनाव होते हैं ये डायरेक्ट जनता के द्वारा चुने जाते हैं। अगर आप देखते हैं कि आपकी वोटर आईडी में आपका नाम जुड़ चुका है तो आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। विधानसभा का जब चुनाव होता है तो विधायक जो चुनता है उसे भी जनता ही डायरेक्ट चुनती है, लेकिन जो राज्यसभा सदस्य होता है इसे आपके विधायक चुनते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए।
देख लीजिए, यह है चंद्रशेखर रावण की पिक्चर और आप लोगों ने देखा भी होगा। इनका पूरा नाम बात करें तो चंद्रशेखर आजाद है और उपनाम भी इनका रावण। इनके जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 3 दिसंबर 1986 को इनका जन्म छुटमलपुर सहारनपुर जिले में होता है। कहाँ? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और इनके पिताजी की बात करें तो गोवर्धन दास इनके पिता का नाम था और माता का नाम बात करें तो कमलेश देवी इनकी माता का नाम है। और शिक्षा की बात करें तो बैचलर ऑफ लॉ यानी कि कानून से जुड़े हुए हैं, ये वकील हैं एक तरह से, आप समझ रहे हैं। और इनके व्यवसाय की बात करें तो एक सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, राजनीति से भी जुड़े हुए हैं और वकील भी हैं। इसीलिए आप देखते हैं कि संविधान को लिए रहते हैं, यानी कि कानून की काफ़ी इन्हें जानकारी भी है। इन्होंने आपने देखा होगा एक संस्था भी बनाई हुई थी भीम आर्मी के नाम से। ये 2014-15 की बात है जब इस संस्था को इन्होंने बनाया था। और राजनीतिक दल भी है इनका, आजाद समाज पार्टी, जो 2020 में इसकी स्थापना की गई है। देखिए अब आने वाला दिन ही बताएगा, वक्त ही बताएगा कि कितना प्रभाव उत्तर प्रदेश की राजनीति में ला पाते हैं, किस तरह से टक्कर दे पाते हैं, ठीक है। और शौक की बात करें तो इन्हें पढ़ना, लिखना और यात्रा करना इन्हें पसंद है। यात्रा की तो आप देख सकते हैं कि पूरे देश में घूमते रहते हैं हर समय। और पसंदीदा नेता की बात करें तो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर और काशी कांसी राम इनके पसंदीदा नेता है। ये कांसी राम वही हैं जो बहुजन समाज पार्टी है ना, बहुजनवादी बीएसपी, उसका गठन किया था इन्होंने। और मायावती को आगे वो उसी का वारिस समझा जाता है, उन्हीं का, ठीक है। अब बात आती है कि ये अपने नाम के साथ रावण क्यों लगाते हैं, तो आप सभी जानते हैं कि रावण एक, आप कह सकते हैं रावण से भी बहुत कुछ सीखा जा सकता है। आज के समय में आप समझ सकते हैं कि रावण बनना भी एक बहुत बड़ा काम हो सकता है। हम लोग देखते हैं दशहरे पर हम लोग उन्हें जलाने की बात करते हैं रावण को, कम से कम हमें राम तो बन जाना चाहिए, तब तो हम लोग ये काम करें तो बेहतर रहेगा। खैर छोड़िए, कोई बात नहीं। चंद्रशेखर खुद को रावण कहलाना पसंद करते हैं। इसके पीछे उनसे कई बार मीडिया वालों ने पूछा भी है तो उन्होंने तर्क भी दिया है। उन्होंने कहा है कि रावण अपनी बहन शूर्पणखा के अपमान के कारण सीता का उठा लाता है, सीता का हरण कर लाता है, लेकिन आप देखेंगे उनको भी सम्मान के साथ रखता है, यानी कि लंका में रही तो वो सुरक्षित रही, समझ रहे हैं। चंद्रशेखर कहते हैं कि भले ही रावण का नकारात्मक चित्रण किया जाता रहा हो, लेकिन जो व्यक्ति अपनी बहन के सम्मान के लिए लड़ सकता हो और अपना सब कुछ दांव पर लगा सकता हो, वो गलत कैसे हो सकता है।
देखिए, अब आप लोग इनकी बातों से सहमत हों या आप लोग रावण से या किसी भी उसमें कैरेक्टर जो भी है उनसे कुछ सीख लेते हो या ना लेते, लेकिन आपको बता दूं कई लोग ऐसा मानते भी हैं कि ये सब मनन मनगढ़ंत कहानी है। एक बार के लिए मैं भी मान लेता हूं कि मनगढ़ंत कहानी हो सकती है, लेकिन आप समझिए कि एक पूरा मतलब उससे सीख मिले एक व्यक्ति को किस तरह से काम करना चाहिए। कहा जाता है, आपने देखा भी होगा कि अगर अगर भगवान श्री राम अयोध्या में रहते वो दशरथ के पुत्र बनकर ही रह जाते। उन्होंने जो काम किए, कर्म करे, उसकी वजह से वो पुरुषोत्तम श्री राम बनते हैं। आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी पचास साल हो सकती है, सौ साल हो सकती है, आपकी मैं कहता हूँ दो सौ साल हो सकती है, लेकिन इतिहास आपको किस तरह से याद रखेगा ये आपके कर्म निर्धारित करेंगे। आपने इतने लंबे समय में जो काम किए हुए वही आपको याद रख पाएंगे आने वाले दिनों में। आपने देखा है कि आज़ादी के समय भी देख लीजिए, आपको ऐसे भी लोग रहे हैं कि जो सौ साल, एक सौ, सौ प्लस साल भी जिए, लेकिन कोई याद उनका इतिहास में नाम नहीं है। वहीं आप लोग देख लीजिए, चंद्रशेखर आजाद हों, भगत सिंह हो, सुखदेव हो, राजगुरु हो, एक छोटी सी उम्र में शहीद हो गए, फिर भी हम लोग उनका नाम सम्मान के साथ लेते हैं, हम उनकी पूजा करते हैं। वही इतिहास में आप लोग देख लीजिए अठारह सौ सत्तावन अंठावन के समय की बात। एक समय आपने देखा है कि रा, रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेज से अंग्रेजों से लड़ रही थी। उसी तरह दूसरी तरफ आपने देखा है कि अंग्रेजों का साथ सिंधिया घराने के द्वारा दिया जा रहा था। आप में से अगर, अगर अधिकतर लोगों ने अगर स्पेशल कोई इतिहास की बुक पढ़ी होगी तो उसमें सीधा सा शब्द लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था। अब ये गद्दार शब्द कहां से आया? वहीं से। उस समय भले ही इन्होंने अपना राज्य बचा लिया हो उनका साथ देकर, क्या इतिहास माफ कर रहा है? कभी नहीं। और आप सभी जानते हैं कि जब तक मानव इस धरती पर रहेगा तब तक इतिहास रहेगा, और इस इतिहास को हम लोग बदल नहीं सकते हैं। आज का भी जो भी समय चल रहा है इसका भी मूल्यांकन होगा आने वाले समय में। तो देखा देखिए आप लोग कि आपके कर्म ही निर्धारित करते हैं कि आपको किस तरह से इतिहास में याद रखा जाता है या ना रखा जाता है। ठीक है, खैर छोड़िए, इतनी बातें हो गई। इनसे अगर विवाद की बात करें कि जहां से ये चर्चा में आए हुए, तो एक बार क्या हुआ कि आप देखेंगे the great चमार्स, इन्होंने एक बोर्ड लगवा दिया अपने गांव के पास। दलितों के उत्थान के उत्थान के लिए काम कर रहे चंद्रशेखर पहली बार साल 2015 में सुर्खियां में आते हैं, जब उन्होंने अपने गांव के बाहर the great चमार का बोर्ड लगा दिया। और उसके बाद आप देखेंगे कि दलित और ठाकुरों के बीच तनाव पैदा हो जाता है। हालांकि यह बोर्ड आज भी आपको उनके गांव के बाहर देखने को मिलेगा। और देखिए राजनीति में मुझे लगता है कि इस तरह की जनता लड़ती रहती है और नेता अपना काम निकाल जाते हैं। तो मुझे तो लगता है सब मिलजुल कर रहें तो अच्छी बात है। खैर मैं क्या कौन होता हूं समझाने वाला। फिर आप देखेंगे एक बार विवाद में आते हैं, सितंबर साल 2016 की बात है कि सहारनपुर के छुटमलपुर स्थित H A H P inter college में दलित छात्रों की कथित पिटाई के बाद विरोध प्रदर्शन के बाद पहली बार ये संगठन सुर्खियों में आता है, भीम आर्मी। एक आपने 2017 में भी विवाद देखा होगा कि सहारनपुर में एक कथित रूप से हिंसक विरोध प्रदर्शन होता है, दो जातियों में लेकर हिंसा होती है। उसके बाद आप देखेंगे इन पर एफआईआर होती है और इन्हें जेल जाना पड़ता है। और आप देखेंगे कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के द्वारा उनके खिलाफ सभी आरोपों को खारिज कर दिया जाता है और 1 नवंबर सन 2018 को 15 महीने जेल में रहने के बाद उन्हें रिहा कर दिया जाता है। और रिहा के बाद, रिहा होने के बाद ये काफ़ी चर्चा में आते हैं। ठीक है, फिर आपने देखा होगा कि 2019 में एक आपका कानून आता है, नागरिकता संशोधन कानून, जिसे आप लोग सी ए कहते हैं। तो इनका इसमें भी इन्होंने विरोध किया था, तो इसमें भी इनके ऊपर एफआईआर होती है और इन्हें जेल जाना पड़ता है। आपको यही बता देता हूं एक सामान्य जानकारी नागरिकता संशोधन कानून के बारे में। आपको मालूम होना चाहिए कि इसमें ये प्रावधान रखा गया है कि पाकिस्तान हो, देख लीजिए एक बार पाकिस्तान को, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के जो भी शरणार्थी भारत में आते हैं, जिनमें हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, इन्हें नागरिकता देने का प्रावधान रखा गया है। इसका विरोध इसलिए किया जा रहा है कि मुस्लिमों को इसमें नहीं जोड़ा गया है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इसमें विवाद का कारण क्या बना हुआ है। फिर आप देखेंगे कि इन्हें 15 जनवरी 2020 को तीस हजारी, तीस हजारी कोर्ट ने भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद को जमानत दे दी। फिर आपने देखा होगा कि कुछ समय पहले हाथरस में एक लड़की के साथ जो भी घटना घटती है, जिस तरह से उसे अंतिम संस्कार किया जाता है, तो उसमें भी देखेंगे आप कि इस घटना में हिंसा को उकसाने और भड़काने के लिए जिम्मेदार भी माना गया था। किसे? भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आजाद को। इन पर एफआईआर की गई थी। और उसके बाद देखिए इस तरह की आप राजनीति में हैं तो एफआईआर होती रहती है, जेल जाना होता रहता है, लेकिन अभी तक इनकी पार्टी ने कहीं चुनाव नहीं लड़ा है।
आप देखिए कि 2022 में जो चुनाव होता है तब आपको मालूम चलेगा कि इनका प्रभाव उत्तर प्रदेश में कितना बना हुआ है, किस तरह से बना हुआ है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। आपने 2019 में देखा होगा कि वाराणसी में चुनाव लड़ने की इनके द्वारा बात की गई थी नरेंद्र मोदी के खिलाफ, लेकिन कुछ समय बाद इन्होंने मना कर दिया था, ये कहते हुए कि दलित वोट जो रहेंगे ये बटेंगे, जिससे आप क्या होगा कि बीजेपी जीत जाएगी। ठीक है, जो भी है उत्तर प्रदेश की राजनीति है, तो कम से कम इन नेताओं के बारे में आपको एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए कि आप किन्हें वोट दे रहे हैं, किस तरह से वोट दे रहे हैं। और फिलहाल तो हमारे देश के नेता ही अलग हैं, लेकिन आप लोगों को बता दूं, आज के नेताओं की तुलना आप लोग कहें कि नेहरू, भीमराव अंबेडकर या सरदार वल्लभ भाई पटेल, गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, उनसे नहीं कर सकते हैं। उनमें और इनमें जमीन आसमान का फर्क देखने को मिलेगा। लाल बहादुर शास्त्री के बारे में आप लोगों ने कई कहानियां पढ़ी होगी, और नहीं पढ़ी हैं तो उनकी बायोग्राफी हम लोगों ने कवर की हुई है। आपके सभी प्रधानमंत्रियों की, राष्ट्रपतियों की, जो भी देश में चर्चित व्यक्ति रहे उनकी भी बायोग्राफी कवर की हुई है। तो बायोग्राफी या जीवनी के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाइए आप लोग देखिए और अपने नेताओं के बारे में जानिए। इससे क्या रहता है कि आपकी जो एक तरह से जानकारी उपलब्ध होती है तो आप बेहतर तर्क भी दे पाते हैं और आप बेहतर नेताओं के बारे में जान पाते हैं और फिर वोट भी दे पाते हैं। बहुत बातें हो चुकी हैं, हम लोग मिलेंगे किसी उत्तर प्रदेश के ही नेता के बारे में बात करेंगे आने वाले समय में भी। अगर आपको भी लगता है कि कोई नेता छूटा हुआ है तो आप बताइए, उसे भी कवर करने की पूरी कोशिश की जाएगी। ठीक है।